नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त है राजेंद्र सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस का ओल्ड क्वेश्चन पेपर दोस्तों, जो 2017 में MP forest guard के एग्जाम में पूछा गया था। और ये जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, मैंने 18 जुलाई 2017 की 3 बजे की शिफ्ट का लेकर आया हूँ। इससे पहले दोस्तों हमने एक वीडियो और लाया था जिसमें मैंने आपके लिए अठारह जुलाई दो हज़ार सत्रह की बारह बजे की शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराया था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के साथ साथ दोस्तों बहुत सारे एक्स्ट्रा फैक्ट को हम सीखेंगे, बहुत कुछ नया जानने को आपको यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एक है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर चक्रवात आने की संभावना नहीं होती। ये क्वेश्चन जो है दोस्तों एनवायरमेंटल साइंस का है। मैंने आपको बोला ना कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से सिर्फ क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है, एनवायरमेंटल साइंस यानी कि पर्यावरण विज्ञान से भी दोस्तों क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, और ये क्वेश्चन जो है दोस्तों एनवायरमेंटल साइंस का है। ये कक्षा आठ की एनसीईआरटी का एक टॉपिक है दोस्तों, पवन, तूफान और चक्रवात, उसी यूनिट से पूछा गया क्वेश्चन है। और ये जो क्वेश्चन जो छपा है ना, बिल्कुल शब्द सहित दोस्तों एनसीईआरटी से छपा है। ऐसा ही क्वेश्चन आपको कक्षा आठ की एनसीईआरटी में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन की बात करें तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। उससे पहले मैं आपको दोस्तों भारत के मैप में कुछ समझाना चाहता हूं, तब जाके आपको ये आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, भारत का मैप बनाने का प्रयास करता हूँ। ठीक है, ये मैंने ऐसा कुछ भारत का मैप बना रहा हूँ दोस्तों, है ना, ऐसा कुछ भारत का मैप होता है, आप समझ जाइए। ठीक है, तो भारत का मैप में दोस्तों एक होता है कौन सा तट, पश्चिमी तट, एक होता है कौन सा तट, पूर्वी तट। पश्चिमी तट और पूर्वी तट में दोस्तों सबसे ज़्यादा क्या होती है संभावना किसके आने की, चक्रवात के आने की संभावना। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंगलोर जो है वो आपके तट के किनारे है, चेन्नई भी तट के किनारे है और पुरी भी दोस्तों तट के किनारे है, पुरी उड़ीसा में आता है। ठीक है, लेकिन अमृतसर जो है दोस्तों ये तट के किनारे नहीं है, इसलिए इसका आंसर होता है दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, अमृतसर के किनारे दोस्तों चक्रवात आने की संभावना नहीं होती, क्योंकि बाकी जो तीन शहर है दोस्तों ये क्या है, समुद्री तटों के किनारे है, इसलिए वहाँ पर चक्रवात आने की संभावना होती है। मैंने आपको बताया था दोस्तों जो गतिशील वायु होती है ना उसको पवन कहते हैं। क्या कहते हैं, गतिशील वायु। ठीक है, गतिशील वायु जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, पवन कहते हैं। और याद रखना दोस्तों पवन क्या होती है, हमेशा पवन कहाँ से कहाँ बहती है, उच्च दाब के क्षेत्र से निम्न दाब के क्षेत्र की ओर बहती है। और पवन दोस्तों याद रखना, गर्म पवन क्या होती है, हमेशा ऊपर उठती है, मतलब गर्म वायु हमेशा क्या होती है, नीचे से ऊपर जाती है। ठीक है, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना दोस्तों कि झंझा के साथ तड़ित, मतलब झंझा के साथ दोस्तों जब तड़ित या बिजली भी गिरे तो उसे तड़ित झंझावात कहते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। ठीक है, कम वायुमंडलीय दबाव के क्षेत्र के चारों ओर गर्म हवा की तेज आंधी चलती रही वही चक्रवात कहलाता है। क्या कहलाता है, देखो कम वायुमंडलीय दबाव, ये वायुमंडलीय दबाव मान के चलो दोस्तों कम हो गया। ठीक है, इस क्षेत्र के चारों ओर गर्म हवा की तेज आंधी चलती है, यही क्या कहलाता है, चक्रवात कहलाता है। आपको याद रखना है साइक्लोन कहलाता है। ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में दोस्तों याद रखना चक्रवात की जो हवाओं की चक्रवात, इन्हें चक्रवात के नाम से जाना जाता है। दक्षिणी गोलार्ध में देखिए दो गोलार्ध होते हैं, एक उत्तरी गोलार्ध होता है, एक दक्षिणी गोलार्ध होता है। तो दक्षिणी गोलार्ध में दोस्तों इन्हें, इन हवाओं को चक्रवात के नाम से जाना जाता है, ठीक है। गर्म हवा रहती हैं और ये घड़ी की सुई की दिशा के साथ चलती हैं, घड़ी की सुई की दिशा के साथ चलती है मतलब दोस्तों क्लॉकवाइज चलती हैं। लेकिन उत्तरी गोलार्ध में दोस्तों इन हवाओं को क्या कहते हैं, चक्रवात नहीं कहते, इन्हें हरिकेन या टाइफून कहते हैं और ये घड़ी की दिशा के विपरीत दिशा में मतलब दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज चलती हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं कि चक्रवात की दिशा उत्तरी गोलार्ध में कैसी होती है, उनने कहा उत्तरी गोलार्ध में चक्रवात की दिशा कैसी होती है, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध में गर्म हवाओं को किन नाम से जाना जाता है, तो हरिकेन या टाइफून के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। गहरे रंग के जो कीपाकार बादल होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, टार्नेडो कहते हैं। Very very most important question है, याद रखना। गहरे रंग के जो कीपाकार बादल होते हैं उसे क्या कहा जाता है, टार्नेडो कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो पूछा गया था, अम्लीय शक्ति के संदर्भ में कौन सा निम्न में से एक सही बढ़ते क्रम में है। मतलब दोस्तों आपको ये बताना है कि सबसे कम किसकी अम्लीयता है, उसके बाद किसकी है और फिर लास्ट में सबसे ज़्यादा किसकी है। देखिए ये डायग्राम जो है दोस्तों ऐसा जो बनता है, इसका मतलब इधर कोई संख्या लिखी है तो ये बड़ी है और इधर कोई संख्या लिखी है तो छोटी है। अगर इसी को उल्टा कर दूं, अगर इधर कोई संख्या लिखी तो ये बड़ी हो जाएगी और इधर कोई संख्या लिखी तो छोटी हो जाएगी। मतलब दोस्तों जिधर इसका मुंह खोलता है वो संख्या बड़ी होती है, ठीक है। तो चलिए यहाँ देखते हैं दोस्तों सबसे कम अम्लीयता वाला कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जल की अम्लीयता तो सबसे कम होगी, क्योंकि जल होता है दोस्तों इसका पीएच मान कितना होता है, लगभग सात होता है, ठीक है। चलिए इसके बाद दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और एसिटिक अम्ल। अब अम्ल अम्ल की बात आ गई है तो मैंने दोस्तों आपको क्या पढ़ाया था, मैंने आपको जब एसिड बेस एंड साल्ट पढ़ाया था, ठीक है, तो कहाँ पढ़ाया था, देखिए ये वाला स्क्रीनशॉट पढ़ाया था मैंने, है ना, वो सब टाइप करके पढ़ाया चुका हूँ पहले मैं, कब से पढ़ा रहा हूँ, चार महीने से पढ़ा रहा हूँ साइंस में, है ना। चलिए तो मैंने बताया था कि अम्ल जो होते हैं स्वाद में खट्टे होते हैं, नीले लिटमस को लाल करते हैं, जलीय विलयन में एच प्लस आयन देते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं आपको कई बार पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। एसिड जो है दोस्तों लैटिन भाषा से लिया गया शब्द है जिसका अर्थ खट्टा होता है, लेकिन मैंने आपको ये बताया था कि प्रबल अम्ल के नाम याद रखना आपको, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल H two S O four H N O three मतलब नाइट्रिक अम्ल, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल दोस्तों ये प्रबल अम्ल होते हैं, जबकि C H three C double O H मतलब एसिटिक अम्ल जो है दोस्तों क्या होता है, दुर्बल अम्ल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन में देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या मिल रहा है आपको, जल मिल रहा है, जल के बाद एसिटिक अम्ल मिल रहा है और उसके बाद हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या है, एक प्रबल अम्ल है, और एसिटिक अम्ल क्या है, दुर्बल अम्ल है, और जल क्या है, उदासीन है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही होता है कि सबसे कम अम्लीयता किसकी है, जल की है, फिर एसिटिक एसिड की है, फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड की है। क्लियर। चलिए इसके अलावा दोस्तों आपको सभी चीज़ें याद रखना है, ठीक है। लैक्टिक अम्ल भी दुर्बल अम्ल है, ऑक्जेलिक अम्ल भी दुर्बल अम्ल है, ठीक है। लैक्टिक अम्ल किसमें पाया जाता है बताइए मुझे, दूध या दही में पाया जाता है, और ऑक्जिक अम्ल टमाटर में पाया जाता है, ठीक है। देखिए दोस्तों जिस अम्ल में अधिक मात्रा में अम्ल होता है ना उसे क्या कहते हैं, सांद्र अम्ल कहते हैं, गाढ़ा कहते हैं। और तनु अम्ल मतलब दोस्तों पतला होता है, जिसमें अल्प मात्रा में क्या होता है, क्या होता है, अम्ल होता है और जल की मात्रा अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों बेस, बेस मतलब क्षार क्या होता है, स्वाद में कड़वे होते हैं, ये लाल को नीला करते हैं, ओ एच माइनस एन देते हैं। और प्रबल क्षारक और दुर्बल क्षारक के नाम आपको याद रखना है। पिछले बार हो सकता है अम्ल से पूछा था, इस बार क्षार से पूछ ले।
N O H sodium hydroxide, K O H potassium hydroxide, C A O H two calcium hydroxide, ये प्रबल क्षारक होते हैं। और दुर्बल क्षारक याद रखना एन एच फोर ओ एच मतलब अमोनियम हाइड्रोक्साइड दोस्तों याद रखना क्या होता है, दुर्बल क्षारक होते हैं। ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नमक द्वारा भोजन का संरक्षण क्या कहलाता है? तो याद रखना दोस्तों, नमक द्वारा भोजन को संरक्षण करने की विधि को क्या कहते हैं? सॉल्टिंग कहते हैं, लबड़ीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? लबड़ीकरण कहते हैं। आपके घर में दोस्तों अचार बनता होगा, आम का अचार बनता होगा। आम के अचार में देखना, आप देखना उसमें नमक बहुत ज़्यादा डालते हैं, ठीक है। आम के अचार देखा होगा। और कुछ लोग मछली को भी देखना दोस्तों, मछली को भी नमक में रखते हैं, ठीक है। तो ये सब भोजन को संरक्षित करने की विधि होती है। अच्छा, यहाँ लिखा हुआ है तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों लवणीकरण। शीतन क्या होता है दोस्तों? फ्रिज। आपके फ्रिज में आप सब्जी, सब्जी भाजी रखते हो ना, तो शीतन मतलब एक प्रकार से ठंडा ठंडी जगह में रखना है ना। निष्कासन मतलब दोस्तों क्या होता है? डिहाइड्रेशन मतलब दोस्तों जहाँ से जल पूरा निकाल दिया जाता है। तो मैंने कल बताया था कि दूध का जो दूध पाउडर बनता है वो डिहाइड्रेशन से ही बनता है, जल निष्कासन से बनता है। और कैनिंग भी दोस्तों एक डिब्बा बंद करने की प्रक्रिया होती है, इससे भी क्या होता है, खाद्य पदार्थों का क्या किया जाता है, संरक्षण किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई। अच्छा, एक चीज़ याद रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, जो नमक से उपचार करते हैं हम किसी चीज़ का ना, ठीक है, नमक से उपचार करने की जो प्रोसेस होती है उसे क्यूरिंग कहते हैं। ये क्वेश्चन आपको याद रखना, क्यूरिंग कहते, क्यूरिंग, क्यूरिंग, क्यूरिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूरिंग कहते हैं, क्यूरिंग कहते हैं, ठीक है, क्यूरिंग कहते हैं। नमक से उपचार करने की प्रक्रिया को क्यूरिंग कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो आप, इसकी सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है दोस्तों नाभिकीय संलयन। सूर्य के नाभिक में क्या क्या है? हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन आपस में क्रिया करके बनाते हैं, हीलियम बनाते हैं। और नाभिकीय संलयन से दोस्तों क्या होता है, सूर्य की ऊर्जा का, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन ही होता है, ठीक है। हल्के नाभिकों का संयोजन होकर क्या होता है दोस्तों, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, ठीक है। आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि सूर्य की ऊर्जा जो है दोस्तों वो तो नाभिकीय संलयन से निकलती है, लेकिन हाइड्रोजन बम जो होता है दोस्तों, हाइड्रोजन बम याद रखना, हाइड्रोजन बम भी दोस्तों नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है। किस पर आधारित होता है? नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है। और जो परमाणु बम होता है ना दोस्तों, याद रखना, ये परमाणु, परमाणु बम जो होता है ये नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है, ठीक है। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत और साथ में हाइड्रोजन बम, ये दोनों नाभिकीय संलयन है, ठीक है। और परमाणु जो बम होता है उसमें नाभिकीय विखंडन होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जब ए, जब आप एक स्प्रिंग को संकुचित करते हैं तो आप इस प्रकार करते हैं तो स्प्रिंग की प्रत्यास्थ ऊर्जा क्या बढ़ जाती है, बढ़ जाती है। आप कुछ मत करना, एक स्प्रिंग लेना, ऐसी ऐसी स्प्रिंग रहती है साइकिल की, ठीक है। आप इसको दबाना, ठीक है, इसको दबाना, तो आप दबाओगे और छोड़ना मत, तो आपको ऐसा लगेगा दोस्तों कि ऊपर की ओर क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा हमको प्रेशर लग रहा है, ठीक है, ठीक, क्या लग रहा है, बहुत ज़्यादा प्रेशर लग रहा है। लेकिन अगर आप इसको दबाए बगैर मान के चलो ये सिंपल रखी हुई है और इसके ऊपर हाथ रखोगे तो ऐसा नहीं लगेगा कि ये ऊपर की ओर उठ रही है। मतलब दोस्तों इसको जितना ज़्यादा दबाया जाता है तो उसमें क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा क्या होती है दोस्तों, बढ़ती है। याद रखना, जब आप एक स्प्रिंग को संकुचित करते हैं और इस पर कार्य करते हैं तो स्प्रिंग की जो प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा होती है वो बढ़ जाती है। बहुत आसान भाषा में मैंने आपको समझा दिया, ठीक, ज़्यादा साइंटिफिक भाषा में समझोगे आपको समझ में नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं मेरे भाई। चलिए नेक्स्ट। अच्छा, जो मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा क्या होती है। देखो भाई, किसी भी पदार्थ का जो आकार आयतन होता है ना, उसको विकृत कर दो, है ना, विकृत कर दो मतलब उसको डिस्टर्ब कर दो, तो उसके कारण दोस्तों उसमें क्या होती है, ऊर्जा जो संग्रहित होती है उसे हम क्या कहते हैं, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, आप एक दूरस्थ बिंब वो उत्तल दर्पण के, के फोकस की ओर लाए तो प्रतिबिंब का आकार कैसा होगा। अगर इस क्वेश्चन को आप एग्जाम हॉल में सॉल्व करते ना, अगर आपको कुछ भी नहीं पता होता, सिंपल इतना पता होता कि गाड़ी जो होती है आपकी टू व्हीलर, उसके में साइड जो मिरर लगा होता है दोस्तों, उसमें कौन सा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है। ठीक है, तो इससे आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है इतने से कॉन्सेप्ट से। देखिए आपकी गाड़ी में दोस्तों उत्तल दर्पण लगा रहता है, दूर की वस्तु जब आती है पास तो कैसा होता है, प्रतिबिंब का आकार बढ़ता है कि घटता है बताइए। पीछे की गाड़ी जो है दूर रहती है तो छोटा छोटा देखते हैं, लेकिन जैसे जैसे पास आती है तो आकार बढ़ता जाता है। तो इसका आंसर भी दोस्तों वही होता कि यदि आप दूरस्थ स्थित बम ऑब्जेक्ट को उत्तल दर्पण के फोकस की ओर लाते हैं तो प्रतिबिंब का आकार क्या होता है, बढ़ेगा। क्या होगा, ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब मापने के दाब मापने के यंत्र को क्या कहते हैं, तो इसका आंसर दोस्तों मैनोमीटर कहते हैं। एनिमो एम, एनिमो नहीं, एनीमोमीटर है ये, एमिनो हिंदी में गलत लिख दिया है, एनीमोमीटर होता है। एनीमोमीटर का उपयोग दोस्तों याद रखना पवन का वेग ज्ञात करने के लिए किया जाता है। ठीक है, मैनोमीटर दाब ज्ञात करने के लिए। गैल्वेनोमीटर दोस्तों याद रखना इसका उपयोग कहाँ के लिए किया जाता है, जो विद्युत धारा होती है ना दोस्तों उसकी उपस्थिति का पता लगाने के लिए गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है। और हाइड्रोमीटर जो दिखा है इसका दोस्तों द्रव का जो घनत्व होता है ना उसको निकालते हैं। घनत्व मतलब क्या होता है, घनत्व मतलब दोस्तों क्या होता है, डेंसिटी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एशियाटिक वन्य गधा पाया जाता है, इस प्रकार के क्वेश्चन भी आते हैं, ये भी पर्यावरण विज्ञान से है। ठीक है, तो याद रखना दोस्तों कच्छ के रण में पाया जाता है एशियाटिक वन्य गधा। ठीक है, क्योंकि विलुप्ति की कगार में आ गए थे तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किसमें पाया जाता है, मैंने बता दिया एशियाटिक गधा कच्छ के रण में पाया जाता है। कच्छ का रण कहाँ पर है, गुजरात में है। ठीक है, चलिए प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है भाई, तो राइबोसोम में दोस्तों प्रोटीन का संश्लेषण होता है। इसे क्या कहते हैं, कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। ठीक है, प्लास्टिड क्या होते हैं दोस्तों, ये पौधों में पाए जाते हैं। ठीक है, इनमें पौधों में जो अनुवांशिक गुण पाया जाता है प्लास्टिड में रहता है। ठीक है, गोल्जी का दोस्तों एक ऐसी चीज़ होती है कोशिका में, अगर गोल्जी का नहीं होगा ना, क्या नहीं होगा, गोल्जी का नहीं होगा मेरे भाई, तो क्या नहीं होगा पता है आपको, गोल्जी का नहीं होगा तो पदार्थ का क्या होगा, स्थानांतरण नहीं हो पाएगा कोशिका के अंदर। ठीक है, और माइटोकॉन्ड्रिया का तो आप जानते होंगे, पावर हाउस आप कोशिका किसे कहते हैं, कोशिका का बिजली घर किसे कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कोयला गैस किसका मिश्रण होता है, तो याद रखना दोस्तों कोयला गैस क्या होती है दोस्तों, याद रखना पहले दोस्तों कोयला गैस एक जीवाश्म ईंधन है। क्यों, क्योंकि ये पादप मतलब पौधे और जंतु से प्राप्त होती है। ठीक है, कोयला जो होता है ना दोस्तों, इसको जब वायु की अनुपस्थिति में, वायु न रहे और लगातार गर्म करते हैं मतलब भंजक आसवन करते हैं, तो उससे क्या होती है, कोयला गैस बनती है या कोल गैस बनती है। ये किसका किसका मिश्रण होती है, तो याद रखना हाइड्रोजन का मिश्रण होती है, मीथेन का मिश्रण होती है और आपका एक और चीज़ का मिश्रण होती है कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ का मिश्रण होती है। साथ में दोस्तों इसमें कुछ मात्रा में एथीन भी होती है। ठीक है, हाइड्रोजन जो होती है इसमें पचास परसेंट रहती है, मीथेन पैंतीस परसेंट रहती है, कार्बन मोनोऑक्साइड दस परसेंट रहती है और एथीन जो होती है पाँच परसेंट रहती है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन, सी एच फोर मतलब मीथेन, सी ओ मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड और एच टू मतलब हाइड्रोजन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि का पानी में वेग कितना है? तो ध्वनि का पानी में वेग दोस्तों याद रखना कितना होता है, ये होता है मेरे भाई 1500 मीटर प्रति सेकंड होता है। कितना होता है? ध्वनि का पानी में वेग कितना होता है? 1500 मीटर प्रति सेकंड होता है ध्वनि का पानी में वेग। अगर शुद्ध जल की बात करें तो 1400 मीटर प्रति सेकंड भी आपको कहीं कहीं देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। लेकिन 1435 के लगभग लगभग में अगर आप ऑप्शन देख रहे हो तो 1500 दिखता है, ठीक है। चलिए एक चीज़ और याद रखना, ध्वनि की जो चाल होती है सर्वाधिक किसमें होती है? ठोस में होती है, सॉलिड में होती है, ठीक है। ध्वनि जो है दोस्तों याद रखना निर्वात में गमन नहीं कर सकती, ये बात भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कितने डाइन एक न्यूटन के बराबर होता है? तो याद रखना दोस्तों एक डाइन जो होता है, एक न्यूटन जो होता है, एक न्यूटन जो होता है दस की घात पाँच डाइन के बराबर होता है, ऑप्शन नंबर तीन, दस की घात पाँच डाइन। अच्छा एक जूल जो होता है दोस्तों, एक जूल बराबर कितना होता है? तो याद रखना दस की घात सात अर्ग होते हैं। क्या होते हैं? दस की घात सात अर्ग होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न अधातुओं में से कौन सा तरल रूप में पाया जाता है? द्रव धातु है पारा, और द्रव अधातु कौन सी होती है? ब्रोमीन होती है। तो यहाँ आंसर दोस्तों पूछ रहा है कि कौन सी धा, कौन सा पदार्थ जो है दोस्तों तरल रूप में पाया जाता है, तो ब्रोमीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे अच्छा ऊष्मा का सुचालक होता है? तो भाई आंसर होगा पारा, मरकरी, एच जी, ठीक है। क्यों? क्योंकि डॉक्टरी थर्मामीटर में क्या होता है, पारा भरा होता है, तभी तो आपका शरीर जब गर्म होता है दोस्तों तो बहुत आसानी से क्या होता है, वो ऊपर चढ़ने लगता है, ठीक है, जिससे क्या करता है डॉक्टर, टेम्परेचर नापता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं भाई, निम्नलिखित में से कौन सा भाप से बलपूर्वक प्रतिक्रिया करता है? तो भाप से दोस्तों याद रखना बलपूर्वक प्रतिक्रिया करता है मैग्नीशियम, ठीक है, और ये ठंडे पानी से अभिक्रिया नहीं करता है, ठंडे पानी से नहीं करता, लेकिन भाप से बहुत बलपूर्वक अभिक्रिया करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा अंग पित्तरस उत्पन्न करता है? तो पित्तरस दोस्तों बाइल जूस कौन उत्पन्न करता है? यकृत करता है, लीवर करता है। इसका स्टोर कहाँ होता है दोस्तों? तो गॉल ब्लेडर में होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्टेनलेस स्टील किसका एक मिश्र धातु है? लोहा, निकिल और क्रोमियम। मतलब दोस्तों आयरन, निकिल और क्रोमियम, इनका मिश्रण क्या होता है? स्टेनलेस स्टील होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूत्राशय के खुले द्वार को क्या कहते हैं? तो याद रखना मूत्राशय का जो खुले द्वार होता है दोस्तों उसको मूत्रमार्ग कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? मूत्रमार्ग कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं मेरे भाई, छिपकली, मेंढक, मुर्गी सभी हैं। तो मुर्गी क्या देती है? अंडे देती है ना, तो अंड प्रजनक जंतु हो जाएंगे। छिपकली भी अंडे देती है और मेंढक भी अंडे देते हैं, लेकिन मानव जो है दोस्तों याद रखना ये शिशु प्रजनक हैं, क्योंकि ये क्या देते हैं? बच्चे देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं मेरे भाई, निम्न में से ग्रहों के किस युग्म पर सी ओ टू गैस पाई जाती है? तो याद रखना दोस्तों शुक्र और मंगल। कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, शुक्र और मंगल में दोस्तों याद रखना कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाई जाती है, ठीक है। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर करना। Thank you, जय हिंद।